दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOVnews में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों लोकसभा चुनाव के नतीजे आने से पहले विपक्ष ने प्रधानमंत्री पद की दावेदारी तय की, जानिए पूरा सियासी गणित क्या कहता है। जी हां दोस्तों, अभी लोकसभा चुनाव के आखिरी चरण के मतदान अभी होना बाकी है, लेकिन सरकार बनने को लेकर के राजनीतिक पार्टियों में कमर कसनी शुरू कर दी है। सिर्फ राष्ट्रीय लोकतंत्र गठबंधन यानी एनडीए और संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन यूपीए ही नहीं बल्कि थर्ड फ्रंट में भी कवायद शुरू कर दी है। 23 मई को मतगणना के बाद चुनाव के नतीजे जारी किए जाएंगे। अगर इस चुनाव में किसी दल या गठबंधन को स्पष्ट बहुमत नहीं मिला तो देश का सियासी समीकरण पूरब से लेकर के पश्चिम और उत्तर से लेकर के दक्षिण तक पूरी तरीके से बदल जाएगा। सूत्रों के मुताबिक 21 मई को सभी विपक्षी दल एक बैठक करने के लिए तैयार कर रहे हैं, जिसमें से नेतृत्व को लेकर के औपचारिक चर्चा नहीं होगी। हालांकि महागठबंधन की एकता और महागठबंधन की एक तस्वीर सामने रखने की कोशिश की जाएगी। इसको लेकर के सीपीआई के सांसद डी राजा का कहना है कि विपक्ष दल आपस में बैठक करेंगे और रणनीति बनाएंगे, आखिर बीजेपी में कौन सत्ता से हटाया जा सकता है। जी हां दोस्तों, 23 मई 2019 से पहले तेलंगाना राष्ट्र समिति अध्यक्ष के चंद्रशेखर राव अलग अलग नेताओं से मुलाकात कर रहे हैं। उनकी सबसे ताजा मुलाकात डीएमके प्रमुख एमके स्टालिन से हुई है। सूत्रों की माने तो इस मुलाकात के दौरान टीआरएस प्रमुख चंद्रशेखर राव ने उप मुख्यमंत्री बनने की इच्छा जताई है। हालांकि डीएमके उन्हें यूपीए को समर्थन देने का प्रस्ताव दे रहा है। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खुद को एनडीए सरकार चलाने की कवायद बताई है। तो दूसरी तरफ उड़ीसा में आए फनी चक्रवाती तूफान से निपटने के लिए सूबे के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक की तारीफ भी की है। उधर एनडीए के घटक दल जेडीयू के नेताओं से पहले ही बिहार के लिए विशेष राज्य के दर्जे की मांग की है। जेडीयू नेता केसी त्यागी ने बयान जारी किया है कि न सिर्फ बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिया जाने की मांग की है, बल्कि उड़ीसा और आंध्र प्रदेश को भी विशेष राज्य का दर्जा दिए जाने का समर्थन किया। इतना ही नहीं, जेडीयू ने यहां तक कह दिया है कि नवीन पटनायक और उनका डीएनए सेम है, लिहाजा नवीन पटनायक के साथ साथ जगन मोहन रेड्डी जैसे क्षेत्रीय छत्रपों का एनडीए में स्वागत है। कहीं यह भी तो संयोग नहीं है कि जेडीयू को बिहार में जिताने वाले प्रशांत किशोर आंध्र प्रदेश में जगन मोहन रेड्डी का प्रचार करते दिख रहे थे। जेडीयू ने पटनायक के साथ उनका डीएनए तोड़ दिया है, जिसमें से साफ है कि 23 मई के बाद जरूरत पड़ने पर उड़ीसा के जरिए दिल्ली की सरकार बनाई जा सकती है।
पूर्व बीजेपी नेता और पत्रकार तथागत सतपति का मानना है कि नवीन पटनायक 23 मई के बाद बीजेपी का साथ देने से नहीं हिचकिचाएंगे। 23 मई से पहले समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने बतौर प्रधानमंत्री पद के लिए मायावती को उम्मीदवार का बेहतर बताया। जी हां दोस्तों, उन्होंने कहा है कि प्रधानमंत्री पद के लिए मायावती अच्छा चेहरा है। अखिलेश यादव के प्रस्ताव पर लेफ्ट को भी कोई आपत्ति नहीं है। लेफ्ट को लगता है कि विपक्षी दलों में मायावती के साथ ही कोई ऐसा चेहरा है जो प्रधानमंत्री पद के लिए बेहतर उम्मीदवार है। इस पर 23 मई के बाद सहमति बनने की कोशिश की जाएगी। जी हां दोस्तों, वहीं मायावती ने 23 मई के बाद एनडीए को समर्थन देने वाले तमाम शिकंजों पर खारिज करते हुए सीधे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर उन्होंने हमला बोल दिया है। मायावती ने यहां तक कह दिया है कि देश में अब तक कई नेताओं को सेवक, मुख्य सेवक, चाय वाला और चौकीदार आदि के रूप में देखा है। अब देश को संविधान के सही कल्याणकारी मंशा के हिसाब से चलाने वाला शुद्ध पीएम चाहिए। जनता ने ऐसे दोहरे चरित्र के बहुत धोखा खा लिया है, अब आगे धोखा खाने नहीं है। हालांकि ये सारी संभावनाएं महत्वाकांक्षाएं और उन्हें पूरा करने के लिए जद्दोजहद पर भविष्य 23 मई को तय होगा। जी हां दोस्तों, इसी तारीख का तय होगा कि देश की सियासी एक बार फिर 2014 की राह पर जाएगी या क्षेत्रीय दलों की किस्मत जाएगी। वहीं अगर एनडीए अपने बलबूते दिल्ली पर किला बनाने का कामयाब हो जाती है तो बाकी सबके अरमान आंसुओं में बह जाएंगे। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव के आखिरी चरण के मतदान 19 मई को होने हैं और इसके बाद 23 मई को वोटिंग की गिनती होगी और उम्मीदवारों के भाग्य का फैसला खुलेगा। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, व्हाट्सएप में निकली बड़ी खामी, सिर्फ एक मिस कॉल से आपके मोबाइल में हो सकता है ये गड़बड़। जी हां दोस्तों, फेसबुक पर डाटा लीक होने की घटना के बाद अब फेसबुक आधिकारिक कंपनी व्हाट्सएप में भी बड़ी खामी सामने आ रही है। इस खामी के तहत अब हैकर्स व्हाट्सएप पर किसी भी फोन के जरिए रिमोटली सेंध लगा सकते हैं। खबरों के मुताबिक ये एक सरकारी लेवल टूल है जो ज्यादातर सरकार को दिया जाता है। इस सिक्योरिटी खामी का फायदा हैकर्स बहुत ही आसानी से उठा सकते हैं। हैकर्स टारगेट यूजर के स्मार्टफोन को स्पाईवेयर के जरिए इन्फेक्ट कर सकते हैं। इस इन्फेक्ट के लिए किसी भी प्रकार के वॉइस कॉल की जरूरत नहीं होती है। हैकर्स टारगेट यूजर के नंबर पर वॉइस कॉल करके व्हाट्सएप की खामी का फायदा उठाकर उस मोबाइल पर सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर सकते हैं। व्हाट्सएप की इस खामी की सबसे बड़ी गंभीर बात यह है कि इसकी वजह से हैकर टारगेट स्मार्टफोन पर डायरेक्ट अपने कंट्रोल से कर सकता है। इसके लिए टारगेट को कुछ भी करना नहीं पड़ेगा। इस वजह से हैकर्स स्मार्टफोन के chatters, camera, call, microphone, photos और बहुत सारी जो स्मार्टफोन में मौजूद चीजें उसको आसानी से खोल सकता है। इस बात की जानकारी व्हाट्सएप खुद दी है। व्हाट्सएप ने माना है कि उसकी इस खामी की वजह से व्हाट्सएप पर सिर्फ मिस कॉल करके इसे स्पाईवेयर इंस्टॉल कर किया जा सकता है, लेकिन अब इस खामी को सही किया गया है। व्हाट्सएप ने कहा है कि इस खामी को कंपनी ने मई के शुरुआत में ही ढूंढ लिया था और इसके लिए एडवांस साइबर एक्टर जिम्मेदार है। एडवांस साइबर एक्टर ने इसे मेलवेयर के कितने नंबर को इन्फेक्ट किया है, फिलहाल इसकी जानकारी नहीं है। इसके साथ ही व्हाट्सएप ने आगे कहा है कि यह अटैक इस अटैक को भी अभी हॉलमार्क है जो प्राइवेट कंपनी में होती है, जो सरकार के साथ मिलकर के फोन को प्रभावित करने का काम करती है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, कोलकाता में अमित शाह के रोड शो के दौरान बवाल, आगजनी हमले के बाद खत्म हुआ रोड शो। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता में बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह का रोड शो था, जिसमें आगजनी और हंगामा हुआ है। टीएमसी छात्र परिषद और बीजेपी कार्यकर्ताओं के बीच हिंसक झड़प हुई। रोड शो में लगे वाहन को जला दिया गया। इसके बाद अमित शाह ने रोड शो को खत्म कर दिया, जिसके बाद मौके पर पुलिस ने लाठीचार्ज और संग्राम को नियंत्रित किया। जी हां दोस्तों, अमित शाह ने बताया है कि तृणमूल कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने पहले काले झंडे लेकर के प्रदर्शन किए और उसके बाद वाहनों पर डंडे फेंके। इसके बाद कई वाहन को आग लगा दी। अमित शाह ने यह भी कहा है कि दो जगहों पर बीजेपी कार्यकर्ताओं को हमले करने की कोशिश की गई। ममता बनर्जी बंगाल के लोकतंत्र की हत्या करने की कोशिश कर रही है। ममता बनर्जी हिंसा कराने का प्रयास कर रही है।
हाँ दोस्तों,
दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, प्रधानमंत्री मोदी मेरे पिता का अपमान करते हैं लेकिन मैं उनके पिता का अपमान नहीं करूंगा। जी हां दोस्तों, कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी ने कहा है कि प्रधानमंत्री मोदी मेरे पिता का अपमान करते हैं, दादी और परदादा के बारे में कहते हैं, लेकिन मैं उनके पिता और उनके माता-पिता का अपमान नहीं करूंगा। साल 2018 में विधानसभा चुनाव को इशारा करते हुए राहुल गांधी ने कहा है कि हमने मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान से प्यार है और इसीलिए हमने बीजेपी को हराया और 2019 में भी लोकसभा चुनाव में हम इसी प्यार से उनको हराएंगे। जी हां दोस्तों, उन्होंने कहा है कि हम किसी से नफरत नहीं करते, हिंदुस्तान के सब लोग हमारे हैं। नरेंद्र मोदी नफरत की बात करते हैं, मेरे पिता का अपमान करते हैं, दादी परदादा के बारे में बोलते हैं, मगर मैं कभी भी नरेंद्र मोदी के परिवार के बारे में, उनके माता-पिता के बारे में नहीं बोलूंगा।
राहुल
राहुल ने कहा है कि मैं आरएसएस बीजेपी का आदमी नहीं हूं, मैं कांग्रेस का आदमी हूं और जितना भी क्रोध और जितना भी नफरत मोदी जी ने फेंकी है मैं उसको वापस प्यार में बदल दूंगा। मैं उनसे गले मिलकर के झपकी देकर के प्यार दूंगा। राहुल ने एक रैली में संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री मोदी पर कहा है कि मोदी जितना भी कहा था कि बालाकोट एयर स्ट्राइक हमले के दौरान बादल छाए रहने में भारतीय वायुसेना के विमानों को रडार से बचाने के लिए मदद मिली, उन्होंने कहा है कि तब तो मोदी जी जब हिंदुस्तान में बारिश और तूफान आते हैं तो सारे हवाई जहाज रडार से गायब हो जाते हैं। जी हां दोस्तों, नोटबंदी और जीएसटी से देश की अर्थव्यवस्था खराब होने पर आरोप लगाते हुए उन्होंने कहा है कि मोदी सरकार ने नोटबंदी और जीएसटी लागू करके पिछले पांच वर्ष में जो अन्याय किया है उसको ठीक करने के लिए केंद्र में कांग्रेस की सरकार बनने पर न्यूनतम आय योजना लागू की जाएगी। इस योजना से देश के पांच करोड़ गरीब परिवार को छह हजार रुपए प्रति माह के हिसाब से बहत्तर हजार रुपए साल में दिए जाएंगे। राहुल गांधी ने कहा है कि नोटबंदी और जीएसटी से लाखों लोग बेरोजगार परेशान हैं। छोटे और मध्यम दुकानदार और व्यापारी तो ज्यादा परेशान हैं। उन्होंने न्याय योजना को देश की अर्थव्यवस्था के लिए एक जस्ट स्टॉप बताया है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, पाकिस्तान को मिलेगा करारा जवाब, बॉर्डर पर एयर डिफेंस यूनिट तैयार करेगा भारत। जी हां दोस्तों, जम्मू कश्मीर के पुलवामा में हुए आतंकी हमले के बाद से भारत और पाकिस्तान के बीच तनाव है।
हाल ही के समय में सीमा पर तनाव भले ही कम हुए है, लेकिन भारत अभी भी पाकिस्तान पर भरोसा नहीं कर रहा है। भारतीय सेना ने एक बड़ा फैसला लेते हुए अब अपने सभी एयर डिफेंस यूनिट को बॉर्डर के करीब ले जाने का तय किया है। बालाकोट एयर स्ट्राइक के बाद पाकिस्तान के कुछ विमान इस ओर घुस आए हैं, ऐसे में यही उसी का जवाब माना जा रहा है। जम्मू कश्मीर में भारतीय सेना ने एक बड़ी एक्सरसाइज के तहत एयर डिफेंस यूनिट को बॉर्डर के करीब ले जाने का तय किया है। यह फैसला सेना की एक बड़ी बैठक के बाद हुआ है, जिसमें सेना प्रमुख बिपिन रावत समेत कई बड़े अधिकारी मौजूद थे। इस बैठक में बॉर्डर पर लाए गए एयर डिफेंस यूनिट का रेस्क्यू भी किया गया। बैठक के सामने आया कि अगर दोबारा भविष्य में कभी बालाकोट जैसा स्थिति पैदा होती है तो इसका इस्तेमाल किया जा सकेगा। अभी से सभी यूनिट बॉर्डर से दूर हैं और हर तनावपूर्ण जगह पर मौजूद हैं। दरअसल बालाकोट में जब भारत ने एयर स्ट्राइक की थी तो उसके अगले ही दिन पाकिस्तान ने अपने कई लड़ाकू विमान को भारत में भेज दिया था। भारत आए लड़ाकू विमानों ने सेना के स्थान के साथ कुछ और भी बम गिराए, लेकिन हालांकि इसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा और भारत ने इस हमले की मुंहतोड़ जवाब भी दे दिया। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, दक्षिण पश्चिम मानसून 2019 का काउंटडाउन शुरू हुआ, 4 जून को पहुंचेगा केरल।
था।
जी हां दोस्तों, दक्षिण पश्चिम मानसून 2019 के लिए अब उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है। प्राइवेट सेक्टर की कंपनी स्काईमेट वेदर सर्विसेज ने बताया है कि इस साल मानसून समय पर आएगा और 4 जून को यह केरल के तट से टकराएगा। कंपनी ने अपने इस अनुमान को 2 या 3 दिन पीछे की संभावना बताई है। स्काईमेट ने कहा है कि मानसून 2019 22 मई को अंडमान और निकोबार तक पहुंचेगा। इससे पहले स्काईमेट ने इस साल मानसून के सामान्य से कम रहने का अनुमान भी बताया।
बताया है।
स्काईमेट ने कहा है कि मानसून 2019 22 मई को अंडमान और निकोबार द्वीप पर टकराएगा और इससे पहले स्काईमेट ने इस साल मानसून के सामान्य से कम रहने का अनुमान व्यक्त किया है। स्काईमेट ने पूर्वानुमान के अनुसार इस साल मानसून पर अल नीचो पर असर पड़ सकता है और इस साल मानसून सामान्य का तिरानवे प्रतिशत रह सकता है। वहीं भारतीय मौसम विभाग ने मानसून को लेकर के इस साल पहले अनुमान बता दिया है, बरसात होने की उम्मीद बताई है। मौसम विभाग के मुताबिक इस साल मानसून सीजन में अल नीनो कमजोर रहने की संभावना है और सीजन बढ़ने के साथ यह कमजोर होता दिखेगा। मौसम विभाग के मुताबिक इस साल मानसून सीजन के दौरान सामान्य यानी कि छियानवे प्रतिशत तक वर्षा होने का अनुमान है।